आप देख रहे हैं इसपी सिटी द्वारा फीता कात कर और सीएमो द्वारा गुदबारे उला कर किया गया अलीगर से समवाददाता प्रीती शर्मा की रिपोर्ट कमपेटिशन फुल कर आणारू के वारू को आणारू के आज बर नहीं जाए आरे पेचतो हाँ करो पता कैसे चलेगा पिर आपका आईडी पूरूप देना पड़ेगा अपना दूसरा नाम नाम निकारे नॉर्मल है पाइपलाइब इस्ट्रक्चर है नॉर्मल है और दूसरी ऐसी दिखरी जिसके वाल के अंदर बहुत सारा रुकावट आई हुई है यह वह चीज है जिसके विलोग पुर्णरी आटी डिजीज बोलते हैं जब पुर्णरी आटी डिजीज यानि जो नसे हो इती जो ब्लॉकिश हाट में हो रहा होगा at the same time यह हो सकता है कि उसको उसी वक्त ब्लॉकेज ब्रेन में हो रहा हो या शरीर के दूसी जगह ब्लॉकेज डेपलप हो रहा हो important बात क्या है क्या क्या symptoms होते हैं heart की problems की पहला कई बारी blockage कोई symptom नहीं हो कर दो शुरुआदी blockage में किसी तरह का कोई symptom नहीं होता है लेकिन इसके बाद short time हलका सा chest pain especially जब patient walk करता है हलका सा walk करते हो तो दर्फ शुरू जाता है जो आप खड़े हो जाते हैं खड़े हो जाते हैं दर्फ बंद हो जाता है यहां आपर सांस फूले लगती है तो यह sign है कि आपको blockage की problem शुरू हने वाली है कि नाइन सेवन फाइन एट एलेवन शिक्स वान थिरी पॉर बिल्कुल सही सिर्मों सब्सके नुरॉप तो का वह साइकल दें क्या प्रोर्म क्या गया है और इसका उदेश क्या रहेगा देखे हर साल 29 सेप्टेंबर को World Heart Day पुरे विस्व में मनाया जाता है और जितने भी healthcare providers हैं बड़े hospital हैं प्राइवेट hospital हैं उन सब के साथ यथार्थ hospital ने भी एक पहल आज की है कि World Heart Day पर हम अपनी society को ये message दें क्योंकि हम देख रहे हैं कोवीड के बाद से heart की बिमारिया काफी बढ़ गई है कि इन बिमारियों को कैसे prevent किया जा सकता है आज कल समाज में और हमारे सभी सातियों में एक मित रहती है बहुत सारी चीज़े ये रहते है कि जब बिमारी हो तब हमें डोक्टर के पास जाना चाहिए आज यथार्थ hospital ने ये पहल किया है कि hospital आपके दुआर आया है आपको ये बताने के लिए कि बिमारियों से कैसे बचे होस्पिटल जाने से कैसे बचे और आपको पतेकवर्ष जो 29 सितंबर है उसको वर्ल्ड हर्डे के रूप में मानाते हैं जिसका मुख्य उद्धश है कि हिर्दे संबन्दी जितनी भी बिमारिया हैं उसके बारे में हम समधाय को जागरू कर सकें इसका जो उद्धश है वो किवल यह नहीं है कि हम बीमारियों के बारे में उन्हें बताएं इसका उद्धश यह भी है कि वो किस तरह से जानकारी के माध्यम से इन बीमारियों से अपने आपको बचा सकते